हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो। मैं हूं दीपक और आपके अपने चैनल DK rider में स्वागत है। दोस्तों आज हमारे सामने है TVS Apache RTR 160 2v bs6 2023 का सबसे लेटेस्ट मॉडल और बिल्कुल ही नए कलर नए ग्राफिक्स के साथ में आप देख सकते हैं। ये है TVS का apache. तो आज हम इसके बारे में फुल डिटेल रिव्यू करेंगे, जानेंगे फीचर, प्राइस, इन सभी के बारे में बात करेंगे और इसमें क्या नया अपडेट हुआ है। तो जैसे आप देख सकते हैं सामने से ये apache है और ये आपको काफ़ी समय से आपको मतलब आप 1 से 2 महीने हो चुके हैं इसमें इसको लॉन्च हुए और ये काफ़ी अच्छे कलर और काफ़ी पावरफुल इंजन के साथ में आपको ये देखने को मिल रहा है। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे, तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल में अगर आप पहली बार हैं मेरा भाई तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर कर लें। तो चलिए बात करते हैं इसके फ्रंट से। तो फ्रंट में आप देख सकते हैं, जैसे कि आप हमारे चैनल में विजिट करेंगे वहाँ पर आपको apache की बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी, लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे ये आपको बिल्कुल ही एक नया कलर देखने को मिलेगा। apache RTR 160 2v bs6 2023 model का बिल्कुल ही नया कलर आपको देखने को मिलेगा। और मैं आपको यहाँ से दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये आपको मैट ग्रे कलर मिलेगा और इसमें आपको येलो कलर का स्टिकर और यहाँ पर carbon texture, grey colour, black, इनका कॉम्बिनेशन मिलेगा और ये बाइक आपको बहुत ही सुंदर देखने में लगेगी। तो इसका फुल डिटेल रिव्यू होने वाला है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी अच्छे फीचर भी आपको देखने को मिलेंगे और बहुत सारे बदलाव भी हो चुके हैं। तो अभी आप देख सकते हैं फ्रंट से, तो फ्रंट में आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। विंडशील्ड इसमें आपको स्मोकी ब्लैक मिलेगी और ये पूरी बदली जा चुकी है और इसका शेप भी आपको सेम दिखेगा, लेकिन आपको इसमें काफ़ी चीज़ें बदली गई हैं। यहाँ पर इसका पूरा वाइजर यहाँ से बदला गया है, DRL बदले गए हैं। फ्रंट में आपको LED headlamp setup देखने को मिलेगा। साथ में आप देख सकते हैं यहाँ पर LED take की ब्रांडिंग आपको देखने को मिलेगी, TVS की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर और DRL आप देख सकते हैं कितने खतरनाक से इसमें आपको देखने को मिलेंगे। तो मतलब प्रॉपर ये बाइक आपको फ्रंट से बदला जा चुका है। सस्पेंशन आपको टेलीस्कोपिक मिलेंगे, फेंडर आपको सेम मिलेंगे, ग्राफिक्स आपको फेंडर में भी आपको देखने को मिलेंगे कुछ ऐसे। आपको टायर्स आपको सेम मिलेंगे, इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया। और ये TVS के टायर होंगे ट्यूबलेस, और साइज आप देख सकते हैं 90 90 17 का मिलेगा ट्यूबलेस टायर। पैटर्न आपको कुछ ऐसा मिलेगा, 270 mm की फ्रंट में डिस्क मिल जाएगी और टर्न इंडिकेटर आपको कुछ ऐसे देखने को मिलेंगे। इस बाइक में सबसे बड़ा बदलाव जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं स्मार्ट एक्स कनेक्ट के साथ में यहाँ पर आपको ये बाइक लॉन्च कर दी गई है। साथ में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको TVS का लोगो ब्लैक कलर में मिलेगा और ये आपको ग्लॉसी कलर में देखने को मिलेगा। और यहाँ से आप देखेंगे तो ये काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स इसमें आपको देखने को मिलेंगे। बात करेंगे सीट कंफर्ट की, तो सीट कंफर्ट काफ़ी बढ़िया मिलेगी और यहाँ पर आपको डुअल टोन सीट मिलेगी। यहाँ पर आपको नॉर्मल मिलेगा और यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट के साथ में आपको सीट का पैटर्न देखने को मिलेगा। रेड कलर के इसमें स्टिचिंग मिल जाएगी। साथ में इसमें आप पैनल देखेंगे तो पैनल आप देख सकते हैं कार्बन टेक्सचर के साथ में apache की बड़ी सी ब्रांडिंग मिलेगी। और नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको फुटरेस्ट जो है ये आपको एल्यूमिनियम के रबर पैडिंग के साथ में मिल जाएंगे। गियर लीवर आप देख सकते हैं काफ़ी स्पोर्टी मिल जाएगा और ये इसमें आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स सेटअप देखने को मिलेगा। यहाँ पर सेंसर भी आपको देखने को मिल जाएगा, side stand cut off sensor जो है आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे बाइक आपकी गियर में होगी और स्टैंड लगाएंगे आप, ये बाइक बंद हो जाएगी। बात करेंगे इसके चेन कवर की, तो चेन कवर आप देख सकते हैं इसमें आपको हाफ चेन कवर मिलेगा और यहाँ पर ओरिंग वाली आपको चेन देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। सस्पेंशन आपको MIG की तरफ से देखने को मिलेगा, साड़ी गार्ड और फीमेल फुटरेस्ट भी इंस्टॉल करके मिलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ब्लूटूथ वर्जन है, तो इसमें आपको जो टायर साइज मिलेगा आप देख सकते हैं 120 70 17 का मिल जाएगा। और इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा टायर देखने को मिलेगा ट्यूबलेस और TVS का। साथ में मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, इसमें TVS racing की स्टिकर भी देखने को मिलेंगे इसके रियर टायर में और फ्रंट में भी आपको मिल जाएंगे। और इसका जो एलॉय व्हील है आप देख सकते हैं रियर में थोड़ा ज़्यादा ही चौड़ा आपको मिलेगा। साथ में बात करेंगे हम इसके ग्रैब रेल की, तो ये आपको स्प्लिट मिल जाएंगे और ग्राफिक्स आपको टेल लैंप में भी देखने को मिलेगा। साथ में आप यहाँ पर देखेंगे इसका जो बैक का टेल लैंप है ये आपको कुछ ऐसा मिलेगा और इसमें आपको 3D में लाइट देखने को मिलेगी। साथ में इसके टर्न इंडिकेटर ये आपको हाइड्रोजन बल्ब के साथ में मिल जाएंगे, ये आपको नॉन फ्लेक्सिबल देखने को मिलेंगे। नंबर प्लेट आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं, नीचे रिफ्लेक्टर मिल जाएगा और साइड रिफ्लेक्टर भी आप देख सकते हैं इसमें आपको देखने को मिलेगा। पैनल की बात करें तो यहाँ पर आपको इंडियन फ्लैग और RTR 160 की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। 220 mm की यहाँ पर आपको डिस्क मिल जाएगी रियर में और इसमें आपको ड्रम ब्रेक नहीं मिलेगा। जो इसका टॉप वेरिएंट है इसमें आपको 220 mm की डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको फुल ब्लैक कलर का एग्जॉस्ट, इसमें आपको क्रोम की मफलर प्लेट देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको जो राइडर फुटरेस्ट हैं ये आपको एल्युमिनियम के साथ में मिलेंगे और ब्रेक लीवर आपको एल्युमिनियम के ही मिलेंगे। बात करें इसके इंजन की, तो इसमें आपको 160 सीसी का पावरफुल इंजन देखने को मिलेगा और इस इंजन में काफ़ी अच्छा पावर आपको देखने को मिलेगा। इंजन में आप देख सकते हैं TVS की ब्रांडिंग, यहाँ से आप देखेंगे तो इसमें आपको कोई भी किक देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंजन गार्ड, इंजन गार्ड आपको काफ़ी बड़ा और काफ़ी बिल्कुल ही नया आपको देखने को मिलेगा। TVS racing की ब्रांडिंग और काफ़ी अच्छी बिल्कुल ही नया अपडेट आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपको जाली के जैसे देखने को मिलेगा, जबकि पहले इसमें आपको कुछ दूसरी तरह देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रैश गार्ड मिलेगा, दोनों ही साइड में इसके हॉर्न देखने को मिल जाएंगे।
तो इसमें काफ़ी अच्छा बदलाव किया गया है। साथ में आप पैनल देख सकते हैं, पैनल में यहाँ पर RTFI की branding, race tune, fuel injection मिल जाता है, जिसमें काफ़ी अच्छी पावर इस बाइक में निकल के आती है। अभी हम बात करने वाले हैं इसके फ्रंट में, तो यहाँ पर आपको सिंगल चैनल ABS देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको सुपर मोटो ABS देखने को मिलेगा। और बात करेंगे हम इस बाइक के मीटर कंट्रोल की, स्विच की और हैंडल बार की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हैंडल बार आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। इसमें आपको बार एंड ग्रिप काफ़ी बढ़िया, ब्रेक लीवर आपको यहाँ पर देख सकते हैं सिल्वर कलर के, यहाँ पर आपको passing, high beam, low beam, turn indicator और नीचे आपको हॉर्न की स्विच देखने को मिलेगी। साथ में यहाँ पर आप देखेंगे तो इसमें आपको आई बटन भी देखने को मिल जाएगी। मिरर आप देख सकते हैं कुछ ऐसे मिलेंगे आपको, और यहाँ पर आपको क्लिप ऑन हैंडल बार देखने को मिलेगा। RTR 160 की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और इसकी की मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर TVS का लोगो और इधर आपको TVS की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। इंसर्ट कर देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं फुली digital meter मिलेगा आपको, मतलब इसमें आपको कोई भी एनालॉग का सेटअप देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पर आपको TVS की ब्रांडिंग, यहाँ पर M और S button मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको RPM limit देखने को मिलेगी। बिल्कुल ही नया डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेगा। इसे ऑन कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं गियर अप, और यहाँ पर आप देखेंगे हाई apache की ब्रांडिंग, जो apache की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। साथ में यहाँ पर RPM limit, fuel gauge, digital clock और यहाँ पर average speed, rain mode भी आपको देखने को मिल जाएगी। मोड आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, अर्बन और स्पोर्ट, तीन मोड मिल जाएंगे। Average speed, gear indicator, Bluetooth connectivity के साथ में ऑडोमीटर और स्पीडोमीटर फीचर आपको बहुत सारे इसमें मिलने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ से आप देखेंगे इंजन चेक, ABS, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको passing light, neutral, engine check और यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर दोनों साइड में देखने को मिल जाएंगे। फीचर आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे। एक बार ऑफ करके मैं, और side stand cut off sensor, और इसमें आपको जो फीचर हैं बहुत सारे देखने को मिलेंगे। और इसे आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करके इसके फीचर को आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। और ये जो बाइक आपको ये नया कलर है, ये आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसका जो ऑन रोड प्राइस होने वाला है ये आपको लगभग 1,53,000 में मिल जाएगी। और आपको अप्रॉक्स आपके नियर बाई सिटी में आपको कितना मिलता है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसका टेल लैंप आपको कुछ ऐसा मिलेगा, इसमें काफ़ी वाइड टायर मिलेगा, आप देख सकते हैं। तो ये बाइक आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और बात करें अगर इसके माइलेज की, तो माइलेज आपको अप्रॉक्स 40 to 50 का आपको देखने को मिल सकता है। फ्यूल की क्वालिटी, क्वांटिटी और राइडिंग पर डिपेंड करता है। तो ये बाइक आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं हम किसी नए वीडियो में। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये बाइक आपको उपलब्ध होगी Akanksha TVS near Shanidev मंदिर, GT road, Nauabagh, Fatehpur, Uttar Pradesh में। और आप यहाँ से TVS की किसी भी बाइक, स्कूटर या मोपेड को आप परचेज कर सकते हैं। तो ये बाइक आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं हम किसी नए वीडियो में। Thank for watching, thank you friends.